हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आपका स्वागत है मेरे चैनल Hamara Bagicha पे। आज आप ये देख रहे हैं प्लांट काफ़ी अच्छा हम मेरा प्लांट है, ये है डबल जैस्मिन का प्लांट। आज मैं बात करूँगी इसकी केयर के बारे में कि कैसे आप इस पर बहुत खूबसूरत और अच्छे फूल पा सकते हैं। देखिए इस पर भी फूल आ रहे हैं, ये भी पूरी तरीके से ओपन नहीं हुआ है, ये ओपन होने वाला है। और ये देखिए कितना अच्छा इस आ, इसकी भी बहुत सारी वैरायटी आती है जैस्मिन की। ये डबल जैस्मिन है क्योंकि इसमें डबल इस तरीके की चीज़ें ये आ रही हैं। तो आज मैं इस पर कुछ काम करने जा रही थी, ख़ास काम अक्टूबर में हम इसकी केयर कैसे करें, क्योंकि इसी टाइम पे सर्दियों पे इस पर बहुत फ्लावरिंग होती है। तो इस पर इतनी फ्लावरिंग कैसी हो, क्या चीज़ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, क्या क्या चीज़ों का हमें ध्यान रखना है, वो सब चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी इस वीडियो में। तो अगर वीडियो अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों ये प्लांट है मेरा डबल जैस्मिन, जैसे कि मैंने आपको बताया इसकी अच्छी खासी ग्रोथ हो रही है और इस टाइम पे ना इसकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी बढ़ती भी है और हमें थोड़ा सा इसकी अगर हम अच्छे से केयर करें तो ये फ्लावरिंग भी इस टाइम पे बहुत देता है। तो जैसे कि पहले हम बात कर लेते हैं हमें क्या काम करना है। तो अगर आप बिगनर हैं और आपको ये प्लांट लगाना है तो आपको पता होना चाहिए कि इसकी पॉटिंग मिक्स कैसी होनी चाहिए। तो इसकी पॉटिंग मिक्स जो है वो वेल ड्रेन अच्छी होनी चाहिए और हमें आप स्टार्टिंग से ही इसको एक बड़े पॉट में लगाएं। कम से कम ये मेरा दस से बारह इंची का पॉट है, मैंने इसको शुरू से इसी में लगाया है और ये काफ़ी अच्छा ग्रोथ भी कर गया है और देखिए इस पर फ्लावरिंग भी अच्छी हो रही है। तो पॉटिंग मिक्स जैसे कि मैं आपको हमेशा बताती हूँ, वेल ड्रेन में आपको उसमें फिफ्टी परसेंट इसमें सॉइल लेनी है, गार्डन सॉइल जो है आपकी ट्वेंटी फाइव परसेंट इसमें आपको खाद मिलानी है, वर्मी कंपोस्ट हो या फिर गोबर की खाद, और ट्वेंटी फाइव परसेंट आपको उसमें सैंड लेना है। तो जैसे कि हमने अपनी पॉटिंग मिक्स मैंने इसकी तैयार की थी, इसी तरीके से मैंने आपको बताई है। तो अब जैसे मेरा लगा हुआ है तो मैं इसमें कुछ ऐसे काम कर रही हूँ कि ताकि मेरी जो इसमें और भी अच्छी सी फ्लावरिंग हो। तो अब मैं क्या है इसकी गुड़ाई कर रही हूँ इस तरीके से। आपको इसकी इस तरीके से गुड़ाई कर लेनी है ताकि थोड़ा सा हमेशा जब भी मिट्टी थोड़ी सी गीली हो और आपको कुछ खाद वाद लगाना है तो पहले इसकी गुड़ाई कर लेनी चाहिए ताकि एरेशन अच्छे से होता रहे, इसको हवा पानी अच्छे से मिलती रहे। अगर मिट्टी ऐसी जम जाएगी तो इसकी जो रूट्स हैं, रूट्स में एयर पास नहीं होती है। इसको फिर देखिए इसमें कीड़ा भी है। हम्म, इस तरीके से। तो इसकी जो रूट्स हैं, देखिए रूट्स भी निकल निकल कर आ रही हैं ऊपर की तरफ। तो मैंने इसकी इसे अच्छे से गुड़ाई कर ली है। तो पॉटिंग मिक्स मैंने आपको बता दिया कि पॉटिंग मिक्स आपको इसकी कैसी रखनी है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम इसकी वाटरिंग की कि आपको इसको पानी कब और कैसे देना है। जैसे कि ये इसको पानी आपको देना है, ये प्लांट जो है ये हमारा एकदम डायरेक्ट सनलाइट वाला प्लांट है, तो आप इसको धूप में रखेंगे और पानी इसको जब इसकी मिट्टी सूख जाए तब आप इसको पानी देंगे। तभी मेरी मिट्टी थोड़ी सी गीली है तो मैं तो इसको भी पानी नहीं दूंगी, बट हाँ मुझे आज इसमें fertilizer ज़रूर लगाना है ताकि इसमें फ्लावरिंग अच्छी सी हो। तो आप इसको तभी पानी दें जब इसके एक से दो इंच तक मिट्टी सूख जाए। लोकेशन के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये डायरेक्ट सनलाइट वाला प्लांट है, तो आपको इसको हमेशा डायरेक्ट सनलाइट में रखना है। लेकिन जब समर पड़ती है, समर की गर्मी काफ़ी तेज़ धूप होती है, तो उसमें आप इसको सुबह की तीन चार घंटे की धूप लगा सकते हैं। जैसे कि लेकिन अब विंटर स्टार्ट है तो विंटर में आपको इसको क्या करना है, विंटर में आपको इसके डायरेक्ट सनलाइट में रखना है ताकि इसको अच्छी खासी धूप मिले, तभी ये अच्छे से ग्रोथ करेगा। तो लोकेशन में आपको इसको डायरेक्ट सनलाइट में रखिए, आउटडोर प्लांट है और ज़्यादा केयर डिमांडिंग भी नहीं है। लेकिन हाँ, जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उसको टाइम टू टाइम fertilizer ज़रूर देना होता है, तभी वो फ्लावरिंग करेंगे। अगर हम इसको fertilizer नहीं देंगे टाइम टू टाइम तो फिर ये फ्लावरिंग भी नहीं करेंगे और इतनी अच्छी फ्लावरिंग भी इस पर नहीं होगी। कर लेते हैं दोस्तों कि इसको हम कैसे प्रोपागेट कर सकते हैं। इसको प्रोपागेट करना बहुत आसान है। इसको आप कटिंग से इसकी कटिंग लगाइए, इसे स्टेम कटिंग करके, तो ये कटिंग से बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है। तो आप इसको कटिंग से इजीली प्रोपागेट कर सकते हैं। कर लेते हैं मेन खास fertilizer की कि क्या कौन सा fertilizer आप इसको दें या मैं कौन सा fertilizer देती हूँ जिससे मेरा जो प्लांट है इतना अच्छी इसकी ग्रोथ करी है, उस पर फ्लावरिंग भी हो रही है, तो वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो fertilizer के लिए जो मैं इसमें अभी दूँगी, इसमें मैंने ये सारी चीज़ें ऐड करनी है। इसमें मैंने ये थोड़ी सी ली है ये मस्टर्ड केक जिसको हम बोलते हैं, सरसों की खली, ये डीएपी है और ये एक चम्मच के अप्रॉक्स मैंने लिया है एप्सम सॉल्ट। इससे क्या है, इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छे से होगी, ये भी बहुत ज़्यादा इसको न्यूट्रिशंस प्रोवाइड करता है, इसकी लीव्स ग्रीन रहेंगी और एप्सम सॉल्ट मैग्नीशियम प्रोवाइड करता है, मैग्नीशियम सल्फेट होता है, तो इससे इसकी जो लीव्स हैं वो हरी भरी रहेंगी। कोई भी मतलब जैसे पीली पड़ने लगती हैं, ख़राब होने लगती हैं, फॉल हो जाती है टाइम से पहले, तो वो उससे इसको प्रोटेक्ट करता है। तो मैं अब जैसे कि मुझे और भी प्लांट्स में देना है ये, तो मैं इतने बड़े बकेट में ये सारी चीज़ों को मिक्स करके मैं अपने प्लांट को इसमें थोड़ा सा पानी इसमें मैं डाल दूँगी। तो ये सारी चीज़ें मैं इसमें मिक्स कर दूँगी।
तो ये सारी चीज़ें मुझे अच्छे से ना पानी में मिक्स कर लेनी है, आपको इस तरीके से मिक्स कर लेनी है। अगर आपके पास इन तीनों चीज़ों में से एक भी चीज़ है तो आप उसको भी इसको ईज़िली लगा, इस, उसको दे सकते हैं प्लांट को। और नीम खली, ये जो सरसों की खली है तो बहुत बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इतना न्यूट्रिशन होता है इसके अंदर कि ना इस टाइम पे अगर आप देंगे तो उसमें बहुत फ्लावरिंग होगी आपके इसमें। तो मैंने भी इसको काफ़ी टाइम से दिया नहीं था। अब जैसे कि इसका टाइम स्टार्ट हो गया है फ्लावरिंग का तो अब मैं इसको धीरे धीरे अब हर हर पंद्रह दिन, बीस दिन में मैं इसको धीरे धीरे खाद देना शुरू कर दूँगी। तो अभी मैं दूँगी, फिर इसके बाद मैं इसको बीस दिन बाद फिर से fertilizer दूँगी या फिर कुछ और बीच बीच में इसको fertilizer दूँगी। क्योंकि जब कोई भी प्लांट है, उसको जब ग्रोथ करनी है, उसका जब ग्रोइंग पीरियड स्टार्ट होता है तो तब उसको खाने की ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो अगर हम उसको टाइमली fertilizer देंगे अच्छा तो बहुत अच्छे से ग्रो करेगा और बहुत अच्छे से फिर ये फ्लावरिंग भी करेगा।
अपना fertilizer.
fertilizer जो बनाया तो वो मैंने मिक्स कर लिया। इतना अमाउंट मैं इसमें इस तरीके से मिक्स कर दूँ, क्योंकि इसमें ऑलरेडी भी पानी है और ज़्यादा मुझे इसको पानी देना भी नहीं है। तो इतना अमाउंट मैंने इसमें इसमें डाल दिया है। तो आप कोई भी फर्ट, अगर आपके पास ये सब नहीं है, अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट है या गोबर की खाद है तो वो भी आप इसको मिक्स कर कर दे सकते हैं। चाहे पानी में लगाइए या मिट्टी में लगाइए। तो पानी जब हम लिक्विड इसको फॉर्म में बनाते हैं तो प्लांट बहुत जल्दी से एब्जॉर्ब करते हैं as comparatively to solid form में। इसलिए मैंने इन सारी चीज़ों को पानी में घोल कर तब इसको दिया। तो ऐसे ही मैं अपने सारे प्लांट्स में देती हूँ टाइम टू टाइम, ताकि उनमें फ्लावरिंग अच्छी हो और वो अच्छी सी ग्रोथ करें। तो आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लांट के साथ। तब तक आप बने रहिए मेरे चैनल Hamara Bagicha पे। Bye bye.